दोस्तों नमस्कार, मैं प्रवीण Prakritik gaon से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करते हैं सब लोग की Fish Farming बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी और जो है आप लोग स्वस्थ होंगे और बहुत अच्छे तरीके से Fish Farming कर रहे होंगे। दोस्तों देसी मछली का जो पालन करते हैं, जैसे आईएमसी मछलियों का, उसमें लोग जो है मैक्सिमम लोग जो है common carp के का जो है culture करते हैं। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि common carp की जगह पर लोग, बहुत से लोग जो है अब Amur Carp जो है प्रीफर करने लगे हैं। उसके साथ साथ जो है और भी मछलियों का पालन करते हैं। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि common carp के बारे में, उसके साथ साथ Amur Carp के भी बारे में बताएंगे और दोनों में डिफरेंस भी बताएंगे कि दोनों में डिफरेंस क्या होता है। दोस्तों जो common carp मछली होती है ये बॉटम लेयर की मछली होती है। आपको मैं बता दूं कि दो से तीन बार ये ब्रीड करती है और जब ये छोटी रहती है तभी जो है ये ब्रीड करने लगती है। लगभग 300 ग्राम 400 ग्राम की जब होगी तभी से ये बच्चा देने लगेंगी। ये बहुत ही बड़ा डिसएडवांटेज होता है कुछ लोगों के लिए और कुछ लोगों के लिए एडवांटेज भी होता है। डिसएडवांटेज इसलिए होता है कि जैसे सपोज करिए कि उन्होंने उचित मात्रा में अपने तालाब में मछली डाला है, जब भी वो मछली डालेंगे तो जो है उन बच्चे जितना दे देंगी कि जो है आपकी स्टॉकिंग डेंसिटी गड़बड़ हो जाएगी, तो जो भी आपका वाटर पैरामीटर है वो गड़बड़ होने लगेंगे, आप जो दाना खिला रहे हैं उनका रेशियो कम पड़ जाएगा। ये डिसएडवांटेज होती है। एडवांटेज किसके लिए होती है? जो जिंदा मछली खाने का शौकीन हो वो जो है अपने तालाब में थोड़ी क्वांटिटी में बस ये common carp छोड़ देते हैं, उसके बाद ये बहुत ज़्यादा मछलियाँ हो जाती हैं और ये बढ़ती भी बहुत ही ज़्यादा हैं। आपको मैं बता दूं कि इनका मैक्सिमम लेंथ 120 मीटर तक हो सकता है और मैक्सिमम वेट इनका 60 किलो तक का भी हो सकता है। आपको दोस्तों मैं बता दूं कि ये ग्रोथ बहुत ही जल्दी होती है इनकी। अगर आपको मैं बता दूं कि बहुत से लोग common carp की जगह पे Amur Carp को प्रीफर करते हैं। दोस्तों उसका भी रीज़न है। Amur Carp कार्प जो होती है इसका समझ लीजिए, अगर आसान भाषा में बताएं तो इसका एक हाइब्रिड वर्जन है। आपको मैं बता दूं कि जो भुवनेश्वर में मछली पालन का जो बहुत ही बड़ा संस्थान सिफा है उसके द्वारा जो है Amur Carp लाया गया है। Amur Carp common carp से हर चीज़ में बहुत ज़्यादा बेटर होता है। आपको मैं बता दूं कि मैक्सिमम लोग अब Amur Carp को प्रीफर करते हैं। दोस्तों ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ आप किसी भी मछली का पालन कर रहे हो तो सिर्फ एक ही तरह की मछली का पालन किया, ऐसा नहीं कि हम Amur Carp का ही पालन करेंगे और जो है common carp का ही पालन करेंगे, जी नहीं दोस्तों, आप उसके साथ साथ तीनों मछलियों का, आपको हर लेयर की मछलियों का पालन करना है। ऐसा नहीं कि ये बॉटम लेयर की मछली है तो सिर्फ इसी को करें, तो ऐसा आपको हर एक लेयर की मछली का पालन, जैसे आप कतला की जगह पे जीआई कतला डालिए, रहू के जगह पे जो है जयंती रोहू डालिए और जो है Amur Carp डालिए बॉटम लेयर के लिए।
दोस्तों, जब आप हर एक लेयर की मछलियों को का औसत आपको पता होगा, अगर आपको नहीं पता है तो हमने पिछले वीडियो में बताया है कि किस किस रेशियो में डालते हैं। तो जिस जिस रेशियो में आपको डालना है उसी उसी रेशियो में डालेंगे तभी आपको ग्रोथ अच्छी मिल पाएगी, वरना जो है आप ग्रोथ अगर ज़्यादा डेंसिटी कर देंगे तो आपको ग्रोथ कभी भी ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं मिल पाएगा और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगेगा। तो दोस्तों बात करते हैं common carp और Amur Carp, ये दोनों में डिफरेंस क्या है। दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि इसका एडवांस वर्जन है Amur Carp और मैक्सिमम लोग प्रीफर करते हैं। आपको मैं बता दूं कि 3 से 5 ग्राम का Amur Carp का बच्चा सिर्फ और सिर्फ एक साल में बहुत अच्छे तरीके से अगर आप दाना खिलाएंगे तो 1.5 से 2 किलो तक हो सकता है। ऐसा मैंने किया है। मैं YouTube का वीडियो देख करके नहीं या YouTube के ऑनलाइन नॉलेज नहीं, मैं प्रैक्टिकल नॉलेज आपको बताता हूँ, ऐसा मैंने किया है। और अगर आप अच्छे तरीके से हर चीज़ों का वाटर पैरामीटर अच्छे से दाना खिलाएंगे तो आप एक साल में बहुत ही अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। Amur Carp का जो ग्रोथ होता है वो 20 से 30% ज़्यादा होता है common carp की तुलना में, इसीलिए लोग Amur Carp को ज़्यादा प्रीफर करते हैं common carp की जगह पर। दोस्तों अगली चीज़ क्या है, common carp में एक और चीज़ दिक्कत होती है कि ये इनको आप छोड़ देंगे तो ये बहुत छोटे समय पर ही जो है बच्चे देना शुरू कर देती हैं। आपको जो है 300-400 ग्राम की रहेंगी तभी से आप छोटे-छोटे बच्चे देना शुरू कर देंगे। उससे क्या होगा कि आपकी तालाब में क्राउड बढ़ जाएगा, भीड़ बहुत ज़्यादा हो जाएगी, जिससे क्या होगा आपका वाटर पैरामीटर, अमोनिया, जितनी भी चीज़ें हैं सब जो है डिस्टर्ब होने लगते हैं। और दूसरी चीज़ आप देखें देखते होंगे कि जिस तालाब में आप common carp डाले हैं पूरा किनारा भीटे मतलब जितने होते हैं काट काट के काट काट के वो लोग बहुत पतला बना देते हैं। ये बहुत बड़ा डिसएडवांटेज होता है। ये चीज़ आपको Amur Carp में नहीं मिलेगा। ये जो है लगभग जब 1 किलो के होते हैं तब ये बच्चा देना शुरू करते हैं और जो है छोटे पर से बच्चा देना नहीं शुरू करते हैं। दूसरी चीज़ कि लोग जो, जो मछली पालक हैं, जो मछली ले जाते हैं common carp को, तो वो बताते हैं कि इनके अंदर जो है बहुत ज़्यादा वेस्ट मटेरियल होते हैं, जैसे अंडे बहुत ज़्यादा होंगे और उनके वेस्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, इसीलिए इनका रेट बहुत कम होता है, जबकि Amur Carp का रेट उससे ज़्यादा होता है आपके common carp से। तो दोस्तों जब आपको ग्रोथ ज़्यादा ज़्यादा 20 से 30% दे रहा है और दूसरी चीज़ आपको रेट भी ज़्यादा अच्छा दे रहा है, तो आपको Amur Carp प्रीफर करना चाहिए। दोस्तों आपको जो है अगर आप Amur Carp का पालन करते हैं और जितने भी एडवांस वर्जन है, जैसे कतला की जगह पे जीआई कतला का पालन करिए, रहू की जगह पे जयंती रहू का पालन करिए और common carp की जगह पर जो है आप Amur Carp का पालन करिए, तो आप जो है एक साल में सिर्फ बहुत अच्छी ग्रोथ पा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर कोई भी क्वेश्चन हो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। अगर आप नए हो हमारे चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा, ताकि ऐसी छोटी सी छोटी जानकारियाँ हम आप तक पहुँचा सकें, जिससे आपका machali palan में आप एक्सपर्ट हो जाएँ और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाएँ। बहुत बहुत धन्यवाद।